Hi everyone, welcome to We Are Stupid. आप लोगों ने YouTube पे काफ़ी सारे वीडियोस देखे होंगे ट्रांसफॉर्मेशंस के ऊपर। लोग आपको बताते हैं ट्रांसफॉर्मेशंस कैसे करनी है, कोई ये बताता है कि ये ट्रांसफॉर्मेशन सही है या नहीं है। काफ़ी सारी कंट्रोवर्सी चलती रहती है कि भाई ये ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो स्टेरॉइड्स लेकर हुई है, ये ट्रांसफॉर्मेशन गलत तरीके से है, ये ट्रांसफॉर्मेशन सही नहीं है। कोई बॉलीवुड की ट्रांसफॉर्मेशंस की बात कर रहा होता है कि उसमें क्या गड़बड़ चल रही है, और ऐसी बहुत सारी आइसोलेटेड वीडियोज आपको मिलती रहती है। मैं काफ़ी समय से ये वीडियोज को देख रहा था और समझ रहा था, तो मुझे लगा कि शायद लोगों को एक कलेक्टिव एक इंफॉर्मेशन चाहिए ताकि उनको समझ में आए जब हम बात करते हैं ट्रांसफॉर्मेशंस की तो किस तरह से जो ट्रांसफॉर्मेशंस हैं वो फेक करी जाती हैं, किस तरह से गलत ट्रांसफॉर्मेशंस दिखा दिखा के आपको लोग बेवकूफ बनाया जाता है, और किस तरह ट्रांसफॉर्मेशन जो सही होती है उन्हें कैसे पहचाना जाता है। तो इस पर्टिकुलर सीरीज में जो इंडिया की सबसे बड़ी सीरीज होगी बॉडी ट्रांसफॉर्मेशंस के ऊपर, इसमें मैं आपको सारी चीजें बताऊंगा कि जो ट्रांसफॉर्मेशंस हैं वो एग्जैक्टली कहां से शुरू हुई, उनका क्रेज कहां से शुरू हुआ, कौन सी ट्रांसफॉर्मेशंस जो हैं वो बिल्कुल सही हैं और कौन सी ट्रांसफॉर्मेशंस हैं जो गलत हैं, और किस तरह आपने पहचानना है कि ये ट्रांसफॉर्मेशन सही है या नहीं। फिटनेस की फील्ड में, न्यूट्रिशन में, स्पोर्ट्स में मुझे काफी साल हो चुके हैं, ऑलमोस्ट 20 से 25 साल मुझे इस फील्ड में हो चुके हैं। अगर मैं बात करता हूं स्पोर्ट्स की, फिटनेस की, न्यूट्रिशन की और इस पर्टिकुलर पूरी फील्ड की, तो मुझे इस पर्टिकुलर फील्ड में थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस लेते हुए काफी साल हो चुके हैं। और मैं एक चीज पूरे कॉन्फिडेंस के साथ आपको बता सकता हूं कि आपको फिट और हेल्दी करने में हर इंसान को इंटरेस्ट नहीं। मैक्सिमम लोगों का जो इंटरेस्ट है वो है आपको सिर्फ फिट और हेल्दी दिखाने में कि देखो मैंने इसको ऐसा कर दिया। उनको आपकी बिफोर आफ्टर पिक, वो किसी भी तरीके से जो करी गई पिक्स हैं उनको बेचने के लिए, उनको सेल करने के लिए जो है वो ली जाती हैं आप, और वो आपको वैसा बिफोर आफ्टर करने के लिए कुछ भी करने को तैयार है। जो फिटनेस कम्युनिटी है, जो न्यूट्रिशन कम्युनिटी है, जैसे मैंने पहले ही बताया है कि फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली इसमें कोई भी रेगुलेशन नहीं है, कोई गवर्नमेंटल रेगुलेशन नहीं। तो मैक्सिमम लोग जिनको इसमें ईजी मनी दिखता है वो इसमें आ जाते हैं और फिर शुरू होता है झूठ, स्कैम्स और फ्रॉड्स का सिलसिला। अगर हम बात करते हैं बिफोर आफ्टर पिक्स की या ट्रांसफॉर्मेशन पिक्स की, तो आप देखेंगे सोशल मीडिया पे आजकल ये जो बिफोर आफ्टर पिक्स है ये भरी पड़ी। काफी सारे लोग हैं, काफी सारे कोचेज हैं या काफी सारे डाइटिशियंस हैं या इन्फ्लुएंसर्स हैं जिन्होंने अपने चैनल्स के ऊपर, अ, जो है ये पिक्स डाली हुई हैं कि भाई देखो ये हमारा क्लाइंट है, इसे हमने कोच करा इतने हफ्ते इतने महीने और ऐसे ऐसे हमने करा और देखिए इसकी ये बिफोर पिक थी, थी, अब ये ऐसा। क्या ये पिक्स में कोई प्रॉब्लम है? बिल्कुल नहीं। इनफैक्ट अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए, लोगों को मोटिवेट करने के लिए ये पिक्स बहुत ही जरूरी हैं, बहुत अच्छी हैं, क्योंकि तभी लोगों को पता लगता है कि भाई नहीं, ये जो इंसान है इसने सच में ट्रांसफॉर्मेशंस करी है, इसने मेहनत करी है अपने क्लाइंट के ऊपर, इसको नॉलेज है। बट इशू तब आता है कि जब ये बिफोर आफ्टर जो पिक्स हैं इनकी जो पीछे की रियलिटी है वो कुछ और ही होती। बिकॉज ये बिफोर आफ्टर पिक्स का जो ट्रेंड है ये अब बहुत जल्दी बढ़ रहा है, तो लोगों को जल्दी से जल्दी ऐसी बिफोर आफ्टर या ट्रांसफॉर्मेशन पिक्स जो है उनको प्रोड्यूस करने की एक, एक जो रेस है ना वो लग गई है, वो उस रेस में पड़ गए। लेकिन इन पिक्स के पीछे, इन फेक ट्रांसफॉर्मेशंस के पीछे जो चीजें छुपी हुई हैं, for example anabolic steroids, starvation diets, use of diuretics, stimulants, fat burners, photoshops, lighting, makeup और ऐसी बहुत सारी डिसेप्शन वाली चीजें हैं। इसके बारे में काफी सारे लोगों को जो इस फील्ड से नहीं है उनको नहीं पता है। जिस तरह जो वर्ड डाइट है उसको किसके साथ एसोसिएट कर दिया गया है। अगर आपको मैं बोलता हूं कि ये इंसान जो है ये एक डाइट ले रहा है, तो सबसे पहले आपके दिमाग में क्या आता है, जबकि उस वर्ड का कोई मतलब नहीं है उससे। इसका मतलब क्या है, ये इंसान बहुत कम खाना खा रहा है, ये डाइटिंग कर रहा है, ये स्टार्व कर रहा है, क्योंकि उस नॉर्मल वर्ड डाइट को एसोसिएट किसके साथ कर दिया गया है, स्टार्वेशन के साथ, कम खाने के साथ, टॉर्चर के साथ। तो डाइट सुनते ही मन में एक नेगेटिव चीज आनी शुरू हो जाती है, क्योंकि मैक्सिमम लोगों ने ये प्रैक्टिस अपनानी शुरू करी, उसको नाम दे दिया डाइट। इसी तरह जब हम ट्रांसफॉर्मेशन की बात करते हैं तो मैक्सिमम लोगों के दिमाग में क्या आता है, उनके दिमाग में आता है कोई मिरेकल ट्रांसफॉर्मेशन, रात रात में मैजिक, ये इंसान ऐसा था दो महीने के अंदर ये बिल्कुल चेंज हो गए, रिप्ड सिक्स पैक्स इसके निकल आए। जो फीमेल इतने सारे फैट के साथ थी वो दो या तीन महीने में बिल्कुल रिप्ड हो गई। लेकिन लोगों को ये फेक ट्रांसफॉर्मेशन देख के अच्छा क्यों लगता है, क्यों एक प्लेजर मिलता है, खुशी मिलती है? बिकॉज ये आपके माइंड में, आपकी साइकोलॉजी में जो इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन का जो क्रेज है, इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन यानी जल्दी से खुशी, बिना कोई काम करे रिजल्ट, बिना पढ़ाई करे नब्बे परसेंट लाना, बिना मेहनत करे करोड़पति बन जाना, रात रात में वेट लॉस कर देना, बिना एक्सरसाइज वगैरह के, बिना न्यूट्रिशन वगैरह की समझ के बिल्कुल जो है सिक्स पैक्स और प्रॉपर ट्रांसफॉर्मेशन कर लेना, ये सारी चीजें इसे कहते हैं इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन। जल्दी हमें खुशी चाहिए। वो वाली कहानी सुनी है ना कि जो एक मुर्गी है जो सोने का अंडा देती थी, तो उसके मालिक ने क्या सोचा, यार कौन वेट करेगा रोज रोज एक अंडे का, मुर्गी का पेट फाड़ दे तो सारे अंडे एक साथ ही निकल आएंगे। इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन, जल्दी पाने की चाह। और इस चाह के चक्कर में ये जो फेक बिफोर आफ्टर पिक्स हैं ये आजकल बहुत फैल रही है, क्योंकि उनको पता है लोगों को यही चाहिए, उनको इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन चाहिए। ऐसा नहीं कि सारी पिक्स गलत हैं, बहुत सारी पिक्स हैं जो बिल्कुल सही पिक्स हैं, बिल्कुल ओरिजिनल पिक्स। मैं आपको बताऊंगा वो कैसे रिकॉग्नाइज करनी है, इस पूरी सीरीज में हम सब कुछ डिस्कस करेंगे। लेकिन अगर हम बात करते हैं पिक्स का सिलसिला शुरू कहां से हुआ, तो मुझे एग्जैक्टली इंडिया में इसकी कोई हिस्ट्री समझ नहीं आई, लेकिन जहां तक मुझे याद है, बिकॉज मुझे काफी साल हो चुके हैं, तो जब ये सोशल मीडिया और जब ये इंटरनेट वगैरह इतना फेमस नहीं हुआ, तो सबसे पहले जो ये बिफोर आफ्टर पिक्स लोगों को सच में दिखने लगी, वो दिखने लगी ये जो फ्रॉड शुरू हुए थे स्लिमिंग सेंटर्स के नाम पे, जिसको मैंने एक्सपोज करा था, ये आज भी चल रहे हैं। जब ये स्लिमिंग सेंटर्स वगैरह इंडिया में आने शुरू हुए तो सडनली न्यूज़पेपर्स में, फ्रंट पेज के ऊपर, मैगजीन्स में, आप जहां खोलें किसी इंसान की बिफोर आफ्टर पिक्स। उस टाइम तो किसी को यह भी नहीं पता होता था कि ये फोटोशॉप से भी हो सकती हैं, ये पिक्स हैं किसकी, ये कैसे कर रहे हैं, कुछ नहीं पता होता था। उन्हें सिर्फ ये पता था, देखो यार ये इंसान जो है ये ऐसा था, इतना मोटा था, ये लेडी इतनी मोटी थी, देखो कितनी पतली होगी, पच्चीस किलो लूज कर ली। और क्या लिखा होता था, no dieting, no exercise, no nothing, मतलब कुछ करे बिना इस इंसान को within one month two months ये इतना 25-30 किलो से ऐसी हो गई। ये फ्रॉड शुरू हुआ था स्लिमिंग सेंटर्स जो फ्रॉड्स हैं उनसे। ये जो स्लिमिंग सेंटर्स का फ्रॉड था ये आया था वेस्टर्न कंट्रीज, जहां पे लोग ऑलरेडी बेवकूफ बन के समझने भी लग गए थे। लेकिन इंडिया में उनको ये पता था कि भाई जब उस कंट्री में जहां पे इतनी लिमिटेड पॉपुलेशन है, लोग इतना बेवकूफ बन के पैसे दे रहे हैं, तो इंडिया जैसी कंट्री जहां पे एजुकेशन लेवल इतना लोग है, करोड़ों लोग हैं बेवकूफ बनाने वाले, वहां कितना पैसा हम कमा लेंगे। और उन्होंने कमाया, उन्होंने बहुत बेवकूफ बनाया और आज भी बना रहे हैं। अब तो ऑफकोर्स लोगों को पता लग चुका है कि ये स्लिमिंग सेंटर्स वगैरह देर ऑल फ्रॉड्स, लेकिन ये आज भी चल रहे हैं क्योंकि पॉपुलेशन जो है वो बढ़ती रहती है। लोग जो है वो एक एज ग्रुप से दूसरे एज ग्रुप में कदम रखते रहते हैं, तो नई पॉपुलेशन आती रहती है जिसे आप कंटिन्यूअसली बेवकूफ़ बना सकते हैं। और ये जो बिफोर आफ्टर पिक्स थी उस समय किसी ने क्वेश्चन नहीं करा, किसी किसी को समझ ही नहीं थी, किसी को पता ही नहीं था, न्यू फिनोमिना था, लोगों ने बिलीव करना शुरू कर दिया। तब तक इन स्लिमिंग सेंटर्स ने बहुत पैसे कमाए और धीरे धीरे लोगों को इनके फ्रॉड्स के बारे में पता लगने लगा कि अंदर हो क्या रहा है, कि बिना मेहनत के, बिना डाइट, प्रॉपर न्यूट्रिशन के, प्रॉपर डाइट के, प्रॉपर एक्सरसाइज के, इन चीज़ों के रिजल्ट्स कभी नहीं आ सकते। तो ये कैसे प्रॉमिस कर रहे हैं? ये लोगों को तब रियलाइज हुआ जब लोगों को हार्म होना शुरू हुआ, जब लोगों को इनकी फ्रॉड प्रैक्टिसेस के बारे में पता लगना शुरू हुआ। इसके ऊपर जो मैंने डिटेल वीडियो बनाई है स्लिमिंग सेंटर्स पे और जो पूरी eBook लिखी है, प्लीज उसको पढ़ें। लेकिन ऑफकोर्स जब ये बिफोर आफ्टर पिक्स का कंसेप्ट स्लिमिंग सेंटर्स ने फैलाया तो ये काफ़ी सारे और भी जो सेक्टर्स थे, डाइटिशियंस थे, ट्रेनर्स थे, बाकी इन्फ्लुएंसर्स थे, उन सब ने भी इसको अडेप्ट करा। उन्होंने बोला भाई ये मार्केटिंग का बहुत अच्छा तरीका है। तो जैसे मैंने बताया तरीका गलत नहीं है, क्योंकि कई लोग तो सच में मेहनत करके अपने क्लाइंट्स को ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन कई लोगों ने सिर्फ मार्केटिंग ट्रेंड को देखा, उनकी कोई एजुकेशन नहीं थी, लेकिन रात रात में उनको ये एक पैसा कमाने का धंधा मिला, तो वो रात रात में अपने आप ही न्यूट्रिशनिस्ट बन गए, रात रात में वो कोचेस बन गए। और जब सोशल मीडिया आया तो ये जो पर्टिकुलर फिनोमिना था ये और ज़्यादा बढ़ने लगा, क्योंकि सोशल मीडिया ने एक बहुत ही लार्ज पॉपुलेशन के पास आपकी जो इन्फॉर्मेशन थे उसे पहुंचाने का एक जरिया दिया। जो पहले कुछ लोग न्यूज़पेपर पढ़ रहे थे और बहुत पैसा खर्च होता था, आज वो इन्फॉर्मेशन फ्री में आप लाखों करोड़ों लोगों तक पहुंचा सकते हैं। इनफैक्ट कुछ साल पहले तक तो मुझे भी ऐसा लगता था कि भाई इतने समय से मैं स्टडी कर रहा हूं, मैंने इतने कोर्सेज करे, सर्टिफिकेशन करी, इतनी बुक्स पढ़ी, इतनी बुक्स लिखी, इतने ब्लॉग्स आर्टिकल्स लिखे, इतनी रिसर्च भी कर रहा हूं मल्टीपल फील्ड्स में, ऐसा कौन सा सीक्रेट फॉर्मूला है यार जो मुझे समझ नहीं आ रहा? ऐसा कौन सा फॉर्मूला है जिससे एक इंसान जो X amount of fat carry कर रहा है, एक फीमेल जो X amount of fat carry कर रही है, वो विद इन थ्री मंथ्स इतनी श्रेडेड और रिप्ड हो जाए इंसान, और वो जो जहां से उसने ऐसा करा वो उसे कह रहा है कि भाई ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल है, इसमें कोई डाइट्स नहीं करी गई, इसमें कोई एक्सरसाइज का मेजर वो नहीं था। मतलब कैसे भाई, कौन सी न्यूट्रिशन बुक है जो मैंने नहीं पढ़ी, या कौन सी ऐसी फिटनेस बुक है जो मैं मिस कर गया, या कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है जो मेरे दिमाग में आई नहीं, मेरे सामने से निकल गई। तो ऐसे क्वेश्चन जो थे ये मुझे भी परेशान करने लगे। और उसके बाद ऑफकोर्स मैंने देखा कि जो सोशल मीडिया पे, यूट्यूब वगैरह पे कॉन्ट्रोवर्सीज आई, किसी ने बोला भाई देखो ये मैंने ट्रांसफॉर्म करा है, किसी ने बोला भाई ये ये स्टेरॉइड्स वाली ट्रांसफॉर्मेशन, दूसरा कहता नहीं भाई ये नेचुरल है, उसने बोला अच्छा इतने पैसे ले लो, उसने बोला ये इररिस्पेक्टिव ये कोई भी है, वो तो कंट्रोवर्सी ही अलग होती। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ कि जब ये सारी चीज़ें मेरे सामने आने लगी तो मुझे लगा नहीं यार, यहाँ बहुत बड़ी गड़बड़ चल रही है। जो लड़के और कोचेज या डाइटिशियन जो बेचारे मेहनत करके अपने क्लाइंट्स को रिजल्ट दे रहे हैं, उनका हार्डवर्क छुप रहा है और जो फ्रॉड्स हैं वो प्रॉस्पर कर रहे हैं। क्योंकि जो मेरा प्रोग्राम है GENESIS, जो आज वर्ल्ड में ऑलमोस्ट 25 से ऊपर कंट्रीज में है, हजारों लोग जो हैं जो मुझे कॉन्टैक्ट करते हैं वर्चुअली एवरी सिंगल फील्ड से, जो आप इमेजिन कर सकते हैं, सारे एज ग्रुप से, मल्टीपल मेडिकल कंडीशन, चाहे वो नॉन स्पोर्ट्समैन हो या प्रोफेशनल स्पोर्ट्समैन हो, चाहे वो डॉक्टर्स या फिजिशियन या सर्जन्स हों या साइंटिस्ट या इंजीनियर्स हों, चाहे वो सीईओज हों या पायलट्स हों, चाहे वो IT employees हों या वो डिफेंस फोर्सेस पर्सनल हो या पुलिस पर्सनल हो या पैरामिलिट्री फोर्सेस पर्सनल हो, चाहे वो बच्चा हो, चाहे वो प्रेग्नेंट वुमेन हो, चाहे वो एल्डरली हो, चाहे कोई इंजरी रिहैब केस हो या कोई और केस हो, मेरे पास मल्टीपल केसेस आते हैं, जिनमें से कुछ इंटरवेंशन ऑफ कोर्स मेरे अंडर हैं, बाकी मेडिकल जो फील्ड है यानी डॉक्टर्स वगैरह के साथ मिलकर जो करी जाती है। और मुझे आज तक समझ नहीं आया कि भाई ऐसी कौन सा सीक्रेट है जो ये लोग कर रहे हैं जिससे इंसान को ऐसी ट्रांसफॉर्मेशंस आ रही हैं। क्योंकि अगर आप मेरी वेबसाइट werstupid डॉट कॉम पे जाके देखें तो बहुत सारी बिफोर आफ्टर पिक्स मैंने डाली हुई हैं, लेकिन इन इन पिक्स के पीछे मैं आपको एक रियलिटी बताता हूं। आप इन पिक्स को जाके देखिए, मेल्स की हैं, फीमेल्स की हैं, फीमेल्स की कम है क्योंकि मैक्सिमम फीमेल्स मना कर देती, उसमें घर में प्रॉब्लम्स होते हैं तो मैक्सिमम फीमेल्स अपनी बिफोर आफ्टर पिक्स नहीं देती। जिन्होंने दी, कईयों ने फेसेस हाइड करे, लेकिन कईयों ने बोला कि we can give no problems, तो मैंने वो भी डाली है। काफी मेल्स की हैं, यंगस्टर्स हैं, मिडिल एज्ड हैं, डिफरेंट डिफरेंट एज ग्रुप्स के भी। आप देखिए किसी एक भी इंसान की जो बिफोर आफ्टर पिक है वो सेम नहीं है, ट्रांसफॉर्मेशन सेम नहीं है। एक भी इंसान ऐसा नहीं है जो 100% नेचुरल है और बिल्कुल रिप्ड हो गया हो तीन महीने में। क्योंकि लोग आपको ये तो बता देते हैं कि बिफोर आफ्टर क्या है, लेकिन लोग ये नहीं बताते कि बिफोर आफ्टर के आफ्टर क्या है। ये हम इस सीरीज में डिस्कस करेंगे। आप अगर मेरी बिफोर आफ्टर पिक्स या ट्रांसफॉर्मेशन पिक्स जो मेरे प्रोग्राम से है उसमें देखेंगे तो उसमें जो नीचे टेस्टिमोनियल्स लिखे हैं ना, वो टेस्टिमोनियल्स भी उन्हीं की लैंग्वेज में, मैंने एक वर्ड भी चेंज नहीं करा है। अगर उसमें कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक है या कोई एरर है या कोई प्रोनाउंसिएशन की मिस्टेक है, कुछ है, वो वैसी की वैसी है। अगर वो पिक्स इंसान ने कहीं पर खींची हुई है, वो वैसी की वैसी पिक्स हैं, किसी भी पोज में उसमें कोई कलर, उसमें फोटोशॉप कुछ ऐड नहीं करा गया है। क्योंकि मेरे को झूठ फैलाने का कोई शौक नहीं है। उन पे अगर मैं मेहनत कर रहा हूँ और वो मेरे साथ कर रहे हैं तो वो ऐसे एक्स रिजल्ट आ रहे हैं, और वो क्यों आते हैं, हर एक को वेरिड रिजल्ट्स क्यों आते हैं, ये भी बताऊंगा मैं। तो इस सीरीज में आपको सारी चीजें बताऊंगा, आप मेरे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए पूरी की पूरी सीरीज, जिसमें मैं सारी चीजें आपको क्लियरली बताऊंगा। और इस सीरीज के बाद आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि किस तरह से जो ट्रांसफॉर्मेशन का काम चल रहा है वो कितने लोग मेहनत करके सच में ट्रांसफॉर्मेशन दे रहे हैं और कितने लोग उसमें से फेक ट्रांसफॉर्मेशन दे रहे हैं। सो गाइस, इस पर्टिकुलर वीडियो के पार्ट टू में मैं आपको बताऊंगा फोर रीजंस जिसकी वजह से लोगों को इन बिफोर आफ्टर पिक्स को देख के बहुत अट्रैक्शन होता है। और ऐसी बहुत सारी अमेजिंग वीडियोस के लिए देखते रहिए we are stupid.